नमस्कार मैं हूँ अन्पवनूप आप देख रहे हैं दख़बरदार नोज आज 6 दिसंबर है और अब हम बात करेंगे आज के इतिहास के बारे में तो 6 दिसंबर 1932 में भारत के पहले गबर्नर जर्नल वारेन हिस्टिंग्स का जन्म हुआ था 1750 में बारेन हिस्टिंग्स East India Company के Clarke के रूप में कोलकाता आए और कुछ दिन बाद उन्हें कासिम बाजार का द्यक्ष न्यूपति किया गया रिगुलेटिंग एक्ट के तहद हिस्टिंग्स को 1774 में बंगाल का गबर्नर न्यूपति किया गया था और इसी एक्ट के तहट कलकत्ता के एक सरवोच न्याले की स्थापना की गई जिसका अधिकार शेत्र कलकत्ता तक सीमित था। बारेन हेक्स्टिक्स के अपने कारकाल के दोरान न्याय सुधारों के अंतरगत जमीदारों के न्यायक अधिकार खत्म कर दिये गए और 1781 में कलकत्ता में मुसलिम सिक्षा के विकास के लिए एक मदर्सा की स्थापना की गई थी। वही 6 दिसंबर की दूसरी सब्चे महत्यपून घटना की बात करें तो 1956 में संबिधान निर्माता डाक्टर भीम रा अंबेडकर का निधन भी हुआ था। चुनाबू में 15 सीटे जीती थी, 1940 में मुसलिम लीग ने अपने लाहौर अधिवेशन में मसहूर पाकिस्तान प्रस्ताओ पास किया था। अंबेडकर की लेवर पार्टी ने पाकिस्तान प्रस्ताओ का ध्यान करने के लिए एक समिति बनाई। इस समिति के लिए दिसंबर 1940 तक अंबेडकर ने अपने रिपोर्ट तयार कर ली। वह पाकिस्तान और अपार्टीशन आफ इंडिया नाम से प्रकासित हुआ था। बाबा साहब ने भारत का सम्विधान दो बर्स 11 महीने और 18 दिन में तयार किया था। भारत का सम्विधान दुनिया में सबसे बड़ा, बेहतरीन और सक्तित साली सम्विधान माना जाता है। जिसे 26 नवंबर 1940 को लागू कर दिया गया था। 6 दिसंबर 1978 में इस्पेन के नागिरिकों ने 40 साल के ताना साही सासन के बाद लोकतंद्र के इस्थापना के लिए मतदान किया था। यह जन्मत संग्रह इस्पेन के नए सम्विधान के स्विक्रित के लिए कराया गया था। नए सम्विधान में राजसाही के मौजूदा ज चत्म कर दिये थे और इस्पेन के राजा तात कालीन, जुआन, कार्लोस और रानी सोफिया ने नए समिधान का समर्थन किया था। 6 दिसंबर 1992 में आयोध्या की बावरी मस्डित तोड़ी गई थी। इस घटना के बाद भारत में भयानक सांप्रदाईक दंगो की सुरुवात हो गई। इसलिए उन्होंने बावरी मस्डित को ढहा दिया था। इसके बाद पूरे उत्तर भारत में सुरक्षा बलकी तैनाथी कर दी गई थी और हाई एलर्ट घोसित कर दिया गया था। जिसके बाद हुई केंद्री कैबिनेट की आपात बैठक में बिजेपी के नेतिरत वाली उत्तरप देश सरकार को मस्चित की सुरक्षा में नाकाम रहने के कारण बरखास्त कर दिया गया था। राजनैतिक दलों ने इस मुद्दे को कोर्ट के जरिये सुलजाने के बाद कही और फिर अदालती कारवाई शुरू हुई लंबी कारवाई के बाद इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनाव बिंच ने 2010 में विवादित जमेन को तेन हिस्सों में बाटने का फैसला सुनाया था जिसमें एक हिस्सा राम लला को जिसका प्रतिनिधत हिंदु महा सभा कर रही है दूसरा हिस्सा निर्मोही अखाड़ा और तेसरा हिस्सा सुन्नी बखबोट को सौपने के बाद कही गई थी तेनों पक्ष पूरी जमेन पर अपना हक जता रहे थी जिसके कारण तेनों सुप्रेम कोट में अपील दायर की थी और सुप्रेम कोट ने लंबी कारवाई के पाद 9 नवंबर 2019 को इस मामले पर फैसला सुनाते हुए बिबादित भूमी को हिंदू पक्षकारों को देने की बात कही वही मुसलिम पक्षकारों के लिए सरकार को आदेश दिया कि इन्हे अयोध्या में मस्जित निर्माण है तो पांच एकर जमीन उपलग्ध कराई जाएगी तो ये थी 6 दिसंबर से जुड़ी हुई इतिहास की प्रमु घटनाएं हम ऐसे ही इतिहासी घटनाओं से आपको रूबरू कराते रहेंगे देखते रहिए दखबरदान्यूज नमस्क धन्यवाद